नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल hindisahityawarta में। दोस्तों आज हम आपके बीच में जो टीजीटी का एग्जाम हुआ दोस्तों उसके Answer key लेकर आए हैं। तो अभी वाले पोर्शन में हम सिर्फ दोस्तों जो सेक्शन थ्री है दोस्तों सोशल स्टडी का, उसके बारे में ही चर्चा करेंगे। तो चलिए प्रश्न संख्या इकसठ से हम शुरुआत करते हैं। अगर दोस्तों इस Answer key में कुछ त्रुटि रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उसे करेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल हमारी जानकारी के अनुसार जो Answer key होगी दोस्तों वो हम आपके बीच में डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं प्रश्न संख्या इकसठ, भारत की सिलिकॉन घाटी कौन है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बेंगलोर। फिर दूसरा प्रश्न है दोस्तों, भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो योजना आयोग का गठन हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ पचास में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तिरसठ है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका होगा राइट आंसर ऑप्शन ए आठ मार्च। उसके बाद है रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है? ऑप्शन इसका सही होगा दोस्तों उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। क्लियर है दोस्तों, चौंसठ का होगा ऑप्शन डी। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन है? तो दोस्तों सबसे बड़ा डेल्टा जो है वो है सुंदरबन। फिर आता है दोस्तों प्रश्न संख्या छियासठ, वुलर झील किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों जो वुलर झील है वो है जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन डी होगा छियासठ का। फिर उसके बाद आता है भारत में घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून कब लागू हुआ था? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दो हज़ार छह। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, प्रकाश की गति क्या है? तो प्रकाश की जो गति है दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है दोस्तों पांच जून को, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात, दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल जलप्रपात, एंजल जलप्रपात है। क्लियर है, इसका ऑप्शन ए। अगला है एनसीसी का गठन कब हुआ? तो दोस्तों एनसीसी का गठन हुआ था उन्नीस सौ अड़तालीस में। अगला जो प्रश्न है, राष्ट्रगान जनगण मन गाने का सही समय, दोस्तों ये है बावन सेकंड। क्लियर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्र लगभग कितने दिन में पूरा करता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा सत्ताईस दिन। फिर आता है सुनहरा रेशा किसे कहा जाता है? तो दोस्तों सुनहरा रेशा कहा जाता है जूट को, ऑप्शन ए इसका सही होगा। क्लियर है। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? दोस्तों पचहत्तर का आंसर देखिए क्या होगा, पचहत्तर का आंसर होगा ऑप्शन बी अहमदाबाद, जो गुजरात का है। संस्कृत भाषा में हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरित किसने लिखी थी? तो दोस्तों ये लिखी थी बाणभट्ट ने। क्लियर है। ये देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे पुराना है? तो दोस्तों सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, ऑप्शन सी होगा इसका, सतहत्तर का होगा ऑप्शन सी। फिर उसके बाद है दोस्तों भीमबेटका कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भीमबेटका जो स्थित है देखिए अठहत्तर का जो उत्तर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, तो ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश। क्लियर है दोस्तों। फिर आता है सम्राट अकबर का राजस्व मंत्री कौन है? तो दोस्तों सम्राट अकबर का जो राजस्व मंत्री था वो था टोडरमल।
ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, यंग बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों यंग बंगाल के जो संस्थापक थे हेनरी डेरेजियो, डेरोजियो। ठीक है दोस्तों, अस्सी का होगा ऑप्शन ए। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? तो दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो इसकी स्थापना की थी वो की थी सन 1875 में। क्लियर है दोस्तों, ऑप्शन बी। आईने अकबरी किसने लिखी थी? दोस्तों ये प्रश्न पिछले कल भी पूछा गया था और आज भी इस प्रश्न को पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है अबुल फजल। क्लियर है दोस्तों, बयासी का होगा बी। फिर उसके बाद आता है विश्व में सर्वाधिक का कॉफी उत्पादक देश कौन है? तो दोस्तों विश्व में जो सबसे सर्वाधिक कॉफी उत्पादक देश है दोस्तों वो है ब्राजील। ऑप्शन ए इसका सही होगा। चौरासी है दोस्तों, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारतीय पुरातत्व का जो पिता कहा जाता है अलेक्जेंडर कनिंघम को। क्लियर है दोस्तों। गीत गोविंद नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों इसके जो राइटर हैं ये है जयदेव। महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब किया था? तो दोस्तों सोमनाथ मंदिर पर जो आक्रमण किया था इसने 1025 ईस्वी में। ठीक है, 86 का देखिए ए होगा ऑप्शन। दक्खन पठार कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है भारत में। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अमरकंटक। तो काली मिट्टी किस राज्य में पाई जाती है? तो देखिए दोस्तों काली मिट्टी जो पाई जाती है वो पाई जाती है गुजरात में। ऑप्शन ए इसका सही होगा। अगला प्रश्न है इंडिका किसने लिखी थी? तो दोस्तों ये लिखी थी मेगास्थनीज ने। क्लियर है। एलोरा गुफाएं किस राज्य में है? तो दोस्तों एलोरा की जो गुफाएं हैं वो हैं देखिए महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। ऑप्शन ए इसका सही होगा। अगला है सती प्रथा को समाप्त करने का कानून कब बनाया गया? तो दोस्तों जो सती प्रथा समाप्त की गई थी ये की गई थी 1829 में। तो इसका जो होगा ऑप्शन सी। प्रश्न है दोस्तों पलासी की लड़ाई किस सन में हुई? तो दोस्तों पलासी की जो लड़ाई हुई थी देखिए वो हुई थी सत्रह सौ सत्तावन में। क्लियर दोस्तों, इसका ऑप्शन होगा बी। भारत में रेलवे का आरंभ कब हुआ था? तो दोस्तों भारत में जो रेलवे का आरंभ हुआ था ऑप्शन ए अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ तिरपन में रेलवे का आरंभ हुआ। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? देखिए दोस्तों भगत सिंह वगैरह से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो पिछले कल भी इससे पूछा था कि कब इनको फांसी दी गई थी, तो आज पूछा है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है देखिए अप्रैल 1919, 13 अप्रैल 1919 को। ठीक है ना। वर्तमान में मोहनजोदड़ो कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है पाकिस्तान। तो इसका क्लियर आंसर क्या होगा? पाकिस्तान। तो मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों मौर्य साम्राज्य का संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य। इसका ए होगा राइट आंसर। पंचतंत्र का लेखक था, तो दोस्तों पंचतंत्र के जो लेखक हैं वो हैं विष्णु शर्मा। दोस्तों चौरी चौरा की घटना कब हुई? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों 1922।
बुद्ध चरित के लेखक कौन है? तो बुद्ध चरित के जो लेखक हैं दोस्तों वो है ऑप्शन सी अश्वघोष। तो गुप्त काल का सबसे प्रसिद्ध गणितज्ञ था, तो सबसे प्रसिद्ध जो गणितज्ञ था दोस्तों वो था आर्यभट्ट। 101 का ऑप्शन ए होगा दोस्तों राइट। क्लियर है। प्रश्न नंबर 102 देख लेते हैं, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो दोस्तों इसका होगा ए 1984 में। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा S S M S Swaminathan. Clear है दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा एम एस स्वामीनाथन। खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया? प्रश्न संख्या 104 देखिए दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा चंदेलों ने। तो भारत के लिए समुद्री रास्ते की खोज किसने की थी? तो भारत के लिए जो समुद्री रास्तों की खोज की थी दोस्तों वो की थी पुर्तगालियों ने। अगला है विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा नील नदी, ऑप्शन बी। फिर आता है कि भारत का सबसे भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा अरावली, 107 का होगा ऑप्शन बी। कर्क रेखा निम्नलिखित राज्यों में से किससे गुजरती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा राजस्थान। किलिमंजारो पर्वत किस देश में है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा देखिए किलिमंजारो जो पर्वत है वो है तंजानिया में। कहां पर है दोस्तों? ऑप्शन बी देखिए तंजानिया। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहां पर है? तो दोस्तों ये है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है देखिए, राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल की पहचान कौन देता है? तो चुनाव आयोग। भारत में कपास मिलों की सबसे बड़ी संख्या, भारत में कपास मिलों की सबसे बड़ी संख्या किस राज्य में है? तो दोस्तों सबसे ज्यादा महाराष्ट्र। तो निम्नलिखित में से किसे भोर का तारा कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहा जाता है शुक्र को। भोर का तारा किसे कहा जाता है? शुक्र को। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा राज्य हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन से नहीं जुड़ा है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र। अगला दोस्तों, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों यूरोपीय संघ का जो मुख्यालय है देखिए ऑप्शन 115 का आएगा बी ब्रुसेल में। ठीक है दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों उपभोक्ता दिवस भारत में मनाया जाता है 24 दिसंबर को। एनएसएस का चिन्ह क्या है? तो दोस्तों एनएसएस का जो चिन्ह है वो है रथ का पहिया, रथ चक्र मतलब। औद्योगिक क्रांति सबसे पहले कहाँ आई थी? दोस्तों दोस्तों औद्योगिक क्रांति सबसे पहले आई थी इंग्लैंड में। क्लियर है। उसके बाद अगला प्रश्न है, विश्व में आर्थिक मंदी कब आई? 119 देखिए इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन ए राइट होगा। हीराकुंड परियोजना किस राज्य में है? तो दोस्तों हीराकुंड जो परियोजना है वो है उड़ीसा में। तो हमारे जो थर्ड यूनिट है दोस्तों, थर्ड सेक्शन है इसका, वो यहीं पर संपन्न होता है। अगली वीडियो जल्दी आपके बीच में होगी दोस्तों, तो प्लीज़ आप Hindi Sahitya Warta के साथ बने रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करना दोस्तों। अगर कोई भी क्वेरीज होगी तो आप इसमें बिल्कुल कमेंट करके हमें बता सकते हैं दोस्तों कि इस क्वेश्चन का ये आंसर होगा। तो जल्द मिलेंगे दोस्तों दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।